नमस्कार। Devi Ahilya cancer hospital Indore में Sunny Upadhyay एडमिट हुए हैं। ये हिमाचल से हैं, इनको सीए टंग है। सनी ने अभी तक कोई और ट्रीटमेंट नहीं कराया है और इनको लगा कि एलोपैथी ट्रीटमेंट के कंपैरिजन में हमें इलेक्ट्रो होम्योपैथी में जाना चाहिए, ये हर्बल ट्रीटमेंट है, इसलिए ये Indore में हमारा इनको पता चला और ये एडमिट हो गए और सात दिन का ट्रीटमेंट हमारा हुआ है। सात दिन के ट्रीटमेंट में हमने देखा कि कल हमने सनी का एक सीटी स्कैन कराया था। उस सीटी स्कैन में सनी का जो जख्म था वो कम हुआ है, उसका साइज़ कम हुआ है और टंग में जो चिपका हुआ था वो वहाँ से हट गया है। जी, अब इनको क्या क्या फ़ायदा हुआ है इनके चाचा जी बताएंगे। जी,
इसकी जो जीभ में जख्म था उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ है पहले से, और जो गले में गांठ थी उसमें भी कम हुआ है, वो भी साइज़ कम हुआ है उसका।
जी, गांठ साइज़ कम हुआ है उसका। आप हम्म हम्म
और वैसे तो नहीं है, थोड़ा सा नहीं है <laughs> दर्द चालू हो गया है वैसे, वो तो अब दूसरी साइड से हो गया तो उससे तो दर्द हो गई थोड़ा बहुत।
जी जी जी, अपन ने जो स्टार्ट किया था वो लेफ़्ट साइड में ही शुरू किया था और लेफ़्ट साइड में जो अपन ने ट्रीटमेंट किया उसमें इम्प्रूवमेंट।
हाँ उससे उसमें हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी। उसका उसमें इम्प्रूवमेंट है, उसमें इम्प्रूवमेंट काफ़ी है पहले से।
जी जी जी, अभी हम अ, मतलब आपने जो ट्रीटमेंट है इलेक्ट्रो होम्योपैथी का लिया उसका एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा ये सात दिन का?
हाँ जी। नहीं, सात दिन का भी अच्छा हमें रेस्पॉन्स मिला है इसमें, सात दिन के उसमें, और हॉस्पिटल के भी काफ़ी सपोर्ट मिला।
जी जी जी, अभी हम आपको एक महीने का मेडिसिन दे के डिस्चार्ज कर रहे हैं और होप्स हो कि सनी को जो प्रॉब्लम हो रही है उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा और आप टच में बने रहिए।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
कोई भी प्रॉब्लम हो आप फ़ोन करके, वीडियो कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं।
ठीक, thank thank you.
धन्यवाद।